नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एग्री क्लासेस की आज की नई वीडियो में। मैं Pranav Thakur लेके आया हूँ आज की वीडियो का topic career after bsc agriculture और बीटेक एग्रीकल्चर के बाद का। ठीक है, देखो अभी जिस चीज की आप तैयारी कर रहे हो या तैयारी करने का प्लान कर रहे हो, खासकर एग्रीकल्चर वाले बच्चे के लिए, ठीक है, क्या है कि मैं bsc agriculture करूं, एमपीपीएटी क्लियर करूं, उसके बाद एक गवर्नमेंट कॉलेज मिले जहां से मैं क्या करूं, आईसीआर एग्रीगेटेड डिग्री यानी bsc agriculture या बीटेक एजी कंप्लीट करके एक ऐसे सेक्टर में जाऊं जहां पे मेरे को एक अच्छी अर्निंग हो या मेरा फ्यूचर अच्छे से सेट हो जाए। ठीक है, हम अपने आसपास में बायोलॉजी वाले बच्चों, मैथ वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छे से बात कर रहे होते हैं, लेकिन एग्रीकल्चर वाले बच्चों के लिए हम उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं, या घर में भी वैसे कोई नहीं होता जो हमें वैसी चीज़ें बता पाए कि यार इसका ऐसा सेक्टर है, ऐसे आप क्षेत्र में जा सकते हो, इतना ज़्यादा आपको सैलरी पैकेज मिल सकता है, इतनी ज़्यादा रोजगार की संभावना है, है ना। या हमें अपने आसपास में ही ऐसे कोई भी नहीं दिखते हैं, तो हमारा पूरा माइंड ऐसे अलग ही हो जाता है, यार एग्रीकल्चर तो ऐसे हल्का फुल्का सा है ऐसे, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे पूरे मध्य प्रदेश बोल दो, पूरे इंडिया बोल दो या पूरा दुनिया बोल दो, वो किस पे टिका है, उसकी पूरी अर्थव्यवस्था एग्रीकल्चर पे टिकी रहती है। क्यों? क्योंकि हम चारों तरफ से एग्रीकल्चर यानी खेती बाड़ी से ही कनेक्टेड रहते हैं, और हम जो हम इतना अच्छा बोल पा रहे हैं, अपने शरीर को चला पा रहे हैं, वो भी एग्रीकल्चर की मदद से ही। ठीक है, तो डिमांड एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन हमें ही उन चीज़ों के बारे में पता नहीं होती है। तो आज की वीडियो में हम एग्रीकल्चर करने के बाद, खासकर आईसीआर एग्रीगेटेड कॉलेज से, ठीक है, नॉन आईसीआर कॉलेज की मैं बात ही नहीं कर रहा, bsc ag के बाद आप किन किन सेक्टर में जा सकते हो, सैलरी पैकेज क्या क्या हो सकती है, उन चीज़ों के बारे में अपन डिस्कशन करेंगे। ठीक है, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर हो, चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, या खुद का ही कुछ स्टार्ट करने का हो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। देखो, हम bsc ag कोई भी कॉलेज से कर रहे हैं, कोई भी कॉलेज से नहीं, आईसीआर एग्रीगेटेड कॉलेज से, ठीक है, अपने पूरे मध्य प्रदेश में, क्योंकि आप एमपीपीएटी का एग्जाम दोगे तो आपको एमपी के अंदर के ही कॉलेज अलॉट होंगे, और पूरे मध्य प्रदेश में तीन कॉलेज ही हैं जिसको आईसीआर से मान्यता मिली हुई है। ठीक है, सीटें अलॉट होती हैं, ग्यारह बारह सौ के आसपास सीट अलॉट होती है, जिसमें सात से आठ सौ या नौ सौ के आसपास एंट्रेंस के माध्यम से जाते हैं, बाकी और किसी माध्यम से जाते हैं। ठीक है, वो हो जाते हैं। उन तीन कॉलेजों में आ, हमारा जो प्ले वो होता है, सीट अलॉट होती है। जब हम bsc agriculture कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद क्या मिलता है। ठीक है, देखो पहला सेक्टर है, आप किस सेक्टर में जा सकते हो या कैसी जॉब की अवेलेबिलिटी बनती है, वो होता है कैंपस प्लेसमेंट। यानी कि आप जिस कॉलेज में पढ़ रहे हो वहाँ पे कंपनी प्लेसमेंट देने आती है, और वो प्राइवेट सेक्टर की होती है। गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी ऐसे नहीं आ जाती, याद रख लेना। ठीक है, तो कैंपस प्लेसमेंट कहाँ पे होता है, उन्हीं यूनिवर्सिटीज या उन्हीं कॉलेजों में होता है जहाँ पे आ, सारी चीज़ें अच्छी होती हैं, वो यूनिवर्सिटी अच्छी होती है, वो कॉलेज अच्छा होता है, रैंकिंग अच्छी होती है, वहाँ की फैकल्टी ऐसी होती है जो खुद के क्षेत्र की महारथी हो, पीएचडी होल्डर हो। वैसे ही कंपनियों में क्या आती है, प्लेसमेंट्स आती है। और ये प्लेसमेंट छोटी मोटी नहीं, साढ़े तीन लाख से स्टार्टिंग बोल दो तो 10 से 15 लाख तक का पैकेज चल जाता है। और ये कंपनियां होती है लाइक बीज कंपनियां होंगी या और भी सेक्टर की कंपनियां होती हैं जो आपको लेके चली जाती हैं। और ये पर एनम की बात कर रहे हैं, पर मंथ की भी बात नहीं कर रहे। पर मंथ में भी आपको नाबार्ड जैसे सेक्टर्स मिलेंगे। NABARD, N E B A R D, NABARD जैसे सेक्टर्स हैं। ये भी बैंकिंग का सेक्टर ही होता है, एग्रीकल्चर का, ये डेवलपमेंट करने के सेक्टर में आता है। तो ये भी एक बैंकिंग का ही है, ऋण प्रदान करता है, ठीक है। तो इसमें जब आपकी जॉब लगती है तो भाई एक एक लाख तक का पर मंथ का पैकेज लगता है इसमें, ठीक है। अब इसको तुम ईयरली जोड़ लो कितना होता है। तो अभी जो पहली बात कर रहे थे कैंपस प्लेसमेंट, और ये उन्हीं कॉलेजों पे लागू होता है जो अच्छी है, रैंक होल्डर है, जहाँ के आ, सारी चीज़ों पे वो खरी उतरती है, उन्हीं कॉलेजों पे कंपनियां आती हैं, ठीक है। अब दूसरा आ जाता है बैंकिंग एंड इंश्योरेंस सेक्टर। देखो बैंकिंग मतलब बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर्स हैं जो किसानों को क्या करते हैं, ऋण प्रदान करते हैं। किस चीज़ के लिए? बैंक, जो प्राइवेट बैंक्स होते हैं छोटे छोटे, आपने सुने होंगे, आसपास अपने देखोगे, वो किसानों को ऋण प्रदान करते हैं। किस चीज़ के लिए? खेतीबाड़ी के लिए और भी उनके जो होते हैं उन चीज़ों के लिए प्रदान करते हैं। इंश्योरेंस प्रदान करते हैं, एग्रीकल्चर से रिलेटेड चीज़ों के लिए क्या करते हैं, इंश्योरेंस प्रदान करते हैं। तो यहाँ की कंपनियां भी प्लेसमेंट के थ्रू आती है या आप खुद के माध्यम से भी जा सकते हो। उनकी कुछ एलिजिबिलिटी होती है या क्राइटेरिया होता है, अगर आप उसको फुलफिल कर रहे होते हैं तो आपका वहाँ पे जॉब लग जाता है। और ये जॉब की भी लगभग साढ़े तीन लाख के आसपास स्टार्टिंग हो जाता है, अगर अच्छी वो माइक्रो फाइनेंस कंपनी है या कंपनी है बैंकिंग सेक्टर की, ठीक है। और हो जाता है फिर और आगे बात करें, यार मेरे को इस सेक्टर में नहीं जाना है, इसमें भी नहीं जाना है। यार अगर आप पढ़ाई अच्छा करते हो, आप पढ़ाना जानते हो, ठीक है, आप ये अगर आपके अंदर आता है यार मैं चार लोगों को अच्छे से पढ़ा सकता हूँ, अच्छे से ब्रीफ कर सकता हूँ, तो आपके लिए हो जाती है टीचिंग। आप टीचिंग फील्ड में भी एग्रीकल्चर से जा सकते हो, यानी कि जिन भी स्कूलों या कॉलेजों में एग्रीकल्चर पढ़ाया जाता है तो अब बीएससी एजी के बाद प्राइवेट सेक्टर में आप एग्रीकल्चर में पढ़ा सकते हो, टीचर बन सकते हो। और थोड़ा अच्छा बनना है तो आप बीएड करके आप एक गवर्नमेंट तक की भी जा सकते हो, है ना, टीचर बन सकते हो।
ये टीचिंग का तो है कि अगर आप बीएससी जी किए हो, अगर आप पढ़ाना अच्छा कर सकते हो, बच्चों को पढ़ा सकते हो या और भी वैसे कर सकते हो, तो आप इस फील्ड में जा सकते हो। और एक गवर्नमेंट टीचर की सैलरी क्या होती है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी बता देते हैं तो तीस से पैंतीस हज़ार तक की स्टार्टिंग सैलरी होती है। अगर प्राइवेट सेक्टर की बात की जाए, ये तीस से पैंतीस हज़ार बी एड वालों की बात कर रहा हूँ <clears throat> बी एड करने के बाद भी अगर आप प्राइवेट सेक्टर में कर रहे हो तब भी आपकी लगभग बारह से पंद्रह हज़ार की स्टार्टिंग जॉब होती है लोकली की बात की जाए तो। और अगर और अच्छे स्कूलों या कॉलेज में जाके आप पढ़ा रहे हो तो लगभग बीस से ऊपर ही आपकी सैलरी मिलती है पर मंथ के हिसाब से। तो आप टीचिंग फील्ड में जा सकते हो। उसके बाद होता है एबीएम। एबीएम क्या होता है? Agriculture business management. Agriculture का भी बिजनेस मैनेजमेंट होता है? हाँ भाई होता है। ये मैनेजमेंट का कोर्स सिर्फ एग्रीकल्चर के सेक्टर के लिए होता है, आप कहीं और फिर अप्लाई नहीं कर सकते हो और इसमें डिमांड भी अच्छी खासी रहती है। या आप एमबीए कर सकते हो। एमबीए कौन करते हैं? पूरा मैनेजमेंट का कोर्स रहता है, ये सभी कोर्सेज पे लागू हो जाता है, इवन एग्रीकल्चर पे भी, ठीक है। या आप पीजीडीएम कर सकते हो, ये पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए होता है। यानी कि अगर आपने ये कोर्सेज किया है, अगर आपको बताएं तो एक एबीएम या एमबीए किए हुए बच्चे की जो अगर आपने अगर अच्छे कॉलेज से किया है, लाइक जे एन के वी वी से किया है या राजमाता से किया, जो रैंक होल्डर है या जो अच्छी रेपुटेशन है जिन कॉलेज की, वहाँ से अगर आपने किया है तो आपकी जो स्टार्टिंग पैकेज सैलरी होती है वो पाँच से छः लाख से भी स्टार्ट हो सकती है और हाईएस्ट बात की जाए तो पंद्रह लाख या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। और ज़्यादा बात की जाए तो एक एमबीए स्टूडेंट की सैलरी करोड़ों तक भी चली जाती है पर एनम के हिसाब से। तो एग्रीकल्चर के बहुत सारे बच्चों ने करोड़ों तक का पैकेज अचीव किया है। तो एमबीए कोई एमबीए का सेक्टर बहुत अच्छा है, एक चीज़ तो बोला जाए, खासकर एग्रीकल्चर बिजनेस मैनेजमेंट अगर आप कर रहे हो तो एग्रीकल्चर सेक्टर से आप क्या हो गए हो, बंध चुके हो और आप उसी सेक्टर में आगे बढ़ते हो, तो यहाँ पे भी सैलरी पैकेज की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। ये तीन चार चीज़ें जो है ये आप प्राइवेट के माध्यम से जा सकते हो या खुद के माध्यम से भी जा सकते हो, लेकिन खासकर ध्यान रखना कैंपस प्लेसमेंट की जो बात हो रही है ये उन्हीं कॉलेजों कॉलेज या यूनिवर्सिटी पे लागू हो रही है जिनको क्या है, एक रैंक होल्डर है, जिनकी रेपुटेशन अच्छी है, है ना, जो अच्छे कॉलेजेस हैं, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, या आप अगर नॉन आईसीआर कॉलेज से कर रहे हो आप, या बहुत सारे कॉलेज जो आ, करवाते हैं बीएससी जी, आप वहाँ पे जाओ चार साल कर लो, फिर आप जॉब के लिए इधर उधर घूमते हो, वो वाले कॉलेजों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, एक अच्छे कॉलेज की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसी कॉलेज में पढ़ना जो रैंक होल्डर है या जहाँ की फैकल्टी अच्छी है, जहाँ पे पूरा अच्छा प्ले कैंपस है, जहाँ पे एक स्टडी का एनवायरनमेंट बनता है, ठीक है, जहाँ पे कंपनी का आना जाना रहता है। तो आप ये जब भी किसी जगह पे एडमिशन लेते हो तो वहाँ पे ये चीज़ें आप पता कर लेना, ठीक है।
अब इन चारों चीज़ों के बाद आगे बढ़ते हैं। तो अब देखो, हमने प्राइवेट सेक्टर की बात की। प्राइवेट सेक्टर में है बहुत सारे हैं, अभी मैं क्या क्या गिना दूंगा आप थक जाओगे सुनते सुनते, ठीक है। आप हॉर्टिकल्चरिस्ट भी बन सकते हो, प्राइवेट की बात कर रहा हूँ, प्लांट ब्रीडर बन सकते हो, बहुत सारे ऐसे हैं, ठीक है। तो अब अपन बढ़ते हैं गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ। ये थे प्राइवेट सेक्टर, ठीक है। अभी जो मैंने बात किया वो कौन से सेक्टर थी? प्राइवेट सेक्टर थे। प्राइवेट सेक्टर किसके माध्यम से आ रहे हैं? कैंपस प्लेसमेंट के माध्यम से आ रहे हैं, खुद के माध्यम से भी जा रहे हो, खुद के माध्यम से भी जा रहे हो, पढ़ के जा रहे हो, ठीक है। तो ये प्लेसमेंट के थ्रू आपको एक अच्छी खासी जॉब मिल सकती है। अब अगर सबका सपना होता है यार मेरे को एक गवर्नमेंट जॉब चाहिए, सरकारी जॉब वाला लड़का हो, सरकारी जॉब वाली लड़की हो, समाज इतना ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब को इतना प्रेफर करता है, <clears throat> परिवार वाले इतना ज़्यादा बोलते हैं, तो एक चाह होती है कि हमारे हाथ में क्या हो, एक गवर्नमेंट जॉब हो। और हमें यही नहीं पता होता यार एग्रीकल्चर सेक्टर में भी गवर्नमेंट जॉब हो सकती है। हाँ भाई, बहुत ऐसी ऐसी हो सकती है जो कलेक्टर तक की पोस्ट को टक्कर देती है। बस इतने से सोच लो यार क्या पावर होती होगी, ठीक है। तो अगर हम कंपटीशन वर्ल्ड में घुसे जहाँ पे हम देखो, आप चाहे प्राइवेट से पढ़ के जाओ चाहे गवर्नमेंट से पढ़ के जाओ, आपको गवर्नमेंट एग्जाम के लिए खुद का गवर्नमेंट जो भी एग्जाम्स करवाती है उसको क्लियर करना होता है। विदाउट क्लियर आपको डायरेक्टली गवर्नमेंट एग्जाम नहीं मिल सकती, ठीक है। तो ये अपने माइंड में कभी मत लाना कि यार मैं आईसीआर एग्रीगेटेड कॉलेज से पढ़ लिया हूँ और मेरे को गवर्नमेंट जॉब ऐसी धरी के धरी प्लेट में मिल जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप आईसीआर एग्रीगेटेड प्राइवेट यूनिवर्सिटी से या कॉलेज से पढ़ के जा रहे हो तब भी आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, आप गवर्नमेंट कॉलेज से भी पढ़ के जा रहे हो तो भी आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। तो अगर बात की जाए स्टेट गवर्नमेंट क्या क्या करवाती है, यानी कि मध्य प्रदेश या राज्य विभाग क्या करवाता है, तो वो एडीए हो गया, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर हो गया, आरएफओ हो गया, रेंज ऑफ फॉरेस्ट ऑफिसर हो गया, एईए हो गया, agriculture extension officer, district cane officer, assistant conservator, ऐसे बहुत सारे हैं जो स्टेट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज करवाती है, जिसके माध्यम से आप गवर्नमेंट सेक्टर में भी जा सकते हो। और इनकी स्टार्टिंग सैलरी पैकेज ही मिनिमम ही अगर बोल दिया जाए तो तीस से पैंतीस हजार तक की होती है। इन सब की तीस से थर्टी फाइव के पर मंथ के हिसाब से स्टार्टिंग सैलरी होती है। और एक रेपुटेशन होती है, आप एक प्रोफेशनल डिग्री कर रहे हो, bsc agriculture एक प्रोफेशनल डिग्री है, तो आप ऐसे ऐसे सेक्टर में जाके अच्छा खासा कमा भी सकते हो और एक गवर्नमेंट जॉब भी ले सकते हो। इसके बाद आता है यार मेरे को और आगे बढ़ना है, मेरे को और बड़ी पोस्ट चाहिए, है ना, लाइक एमपीपीएससी भी बड़ा चाहिए, मध्य प्रदेश राज्य विभाग से भी मेरे को और बड़ा चाहिए। भाई होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम, ये भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है लेकिन ये एक राज्य में ही सीमित हो जाता है। लेकिन ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है ये पूरे इंडिया में होता है, इंडिया के बच्चों से आप कंपटीशन देते हो, जिसमें मेन आपने सुना होगा UPSC, union public service commission के थ्रू होता है।
ये यूपीएससी के माध्यम से भी आप एग्रीकल्चर सेक्टर में जा सकते हो और यूपीएससी क्लियर करने का मतलब है कि आपके पास इतना बड़ा ओहदा मिल जाता है और क्या सैलरी पैकेज हो सकती है उसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हो, ठीक है। मिनिमम अगर इसकी स्टार्टिंग सैलरी की बात की जाए, यूपीएससी अगर क्लियर करने के बाद आप फॉरेस्ट सर्विसेज में जाते हो तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी ही लगभग पचास से पैंसठ हज़ार तक की होती है, इतनी होती ही है, ठीक है। और भी है, एसएससी के थ्रू जा सकते हो, इसका नाम चेंज करके रख कर दिया गया है ईएसबी, इसके माध्यम से जा सकते हो। बैंकिंग सेक्टर में जो आप प्राइवेट सेक्टर के थ्रू जा रहे थे, आप अगर गवर्नमेंट सेक्टर में जाओगे तो सबसे बड़ा नाम सुनोगे नाबार्ड। ये बैंकिंग वो नहीं है कि ये बैंक है, ये एक नाबार्ड संस्था है जो किसानों को ऋण प्रदान करती है या डेवलपमेंट के लिए ऋण प्रदान करती है, <clears throat> है ना। तो इसकी जो स्टार्टिंग सैलरी ही होती है वो एक लाख पर मंथ के आसपास होती है। हाँ सच कह रहा हूँ, एक लाख पर मंथ। भाई इस चीज के लिए अगर आप प्रिपेयर करते हो, और ये बीएससी एजी वाला ही बच्चा जा सकता है इसमें, नाबार्ड में ओनली बीएससी एजी वाला बच्चा ही जा सकता है, ठीक है। तो अगर यार तैयारी ही कर रहे हो तो ऐसी तैयारी करो यार, ऐसी सेक्टर में जाओ, पैसा वैसा कमाओ भैया, बड़ा आदमी बनो, ठीक है। तो ये फील्ड एक हमारे लिए चाहत बढ़ा दे तो भाई एक लाख रुपए पर मंथ आए है, मजा आ जाता है सुन के, है ना। तो एक जुनून आ जाता है। <clears throat> तो आप नाबार्ड जैसी क्षेत्र में जा सकते हो। डिफेंस सेक्टर में भी, एग्रीकल्चर सेक्टर से आप डिफेंस सेक्टर में भी जा सकते हो। आईबीपीएस का एग्जाम होता है, ये बैंकिंग का एग्जाम होता है, आप इसमें जा सकते हो। एओ का एग्जाम दे सकते हो। FCI food corporation of India, आप इसमें जा सकते हो। खाद्य विभाग में आपकी जॉब लगती है और इसकी सैलरी पैकेज भी एक गवर्नमेंट जो भी एग्जाम होती है, अगर हम ऑल ओवर की बात की जाए तो तीस हजार से ऊपर ही सैलरी होती है, ठीक है। और एक रेपुटेटिव आपकी जॉब रहती है जिसमें कि आपको ये नहीं है कि भाई आप देखो, जो बहुत सारे बच्चे एग्रीकल्चर करने के बाद बारहवीं तक एग्रीकल्चर पढ़ लिए हो, उसके बाद आईटीआई जैसा कोर्स कर लेते हो, भाई दो साल का तुम डिप्लोमा लेके तुम एक पढ़ा लिखा मजदूर बन रहे हो, ऑपरेटर बन रहे हो, यार वो तुम्हारे लिए सही है, वो रेपुटेटिव वाला एकदम नहीं होता है, ठीक है। तो यार ऐसी चीजें करो जो आप एग्रीकल्चर सेक्टर में ही आगे बढ़ चढ़ के पार्ट कर सकते हो, आगे बढ़ सकते हो, फ्यूचर देख सकते हो, आसपास में ऐसे करके ऐसे करके एकदम सीना चौड़ा करके घूम सकते हो। आपके माता पिता भी जो है, जो एक उम्मीद लेके रखे रहते हैं, आप उसमें भी खरे उतरते हो, ठीक है। तो ऐसे सेक्टर में जाना चाहिए। फिर I F F C O है, एन एस सी आई है। अब ये जो पूरा एग्रीकल्चर हम शुरू में बोले थे आई सी आर एग्रीगेटेड कॉलेज से, तो खुद आई सी आर की भी वैकेंसियां निकलती हैं, चाहे वो साइंटिस्ट के तौर पे हो, रिसर्चर के तौर पे हो या किसी तौर पे हो। तो आप उनकी जो क्राइटेरिया अगर आप उसको फुलफिल करते हो, उनके जो एग्जाम्स क्लियर कर लेते हो, तो आप एक आई सी आर के भी <clears throat> कर्मचारी बन जाते हो। तो हमारे पास इतनी सारी चीज़ें होती हैं जॉब को लेके, प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। और ये सारी चीज़ें अभी से तुम डिसाइड कर लो भाई कि तुम्हें क्या बनना है, ठीक है। चाहे वो आप ग्रामीण विकास अधिकारी बनना चाहो, कृषि विस्तार विकास अधिकारी बनना चाहो, जो भी बनना चाहो, कृषि अधिकारी बनना चाहो, ये चीज़ें आप अभी से क्लियर करोगे तभी आपका आगे का फ्यूचर डिसाइड होता है। क्योंकि अगर आप दूसरों के कहने पे यार वो जैसा कर रहा है वैसा मैं कर लेता हूँ, वही वही पढ़ लूँगा मैं भी बन जाऊँगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आपको खुद से डिसाइड करना होगा। सबसे पहले तो आपको यहीं पे डिसाइड करना है यार मैं बीएससी एजी करूँ या बीटेक एजी करूँ। बीएससी और बीटेक में क्या डिफरेंस है, ये टेक्निकल डिग्री है, इंजीनियरिंग वाली डिग्री है। आप इसमें जाते हो तो आपको एक बीएससी एजी के मुकाबले जो टेक्निकल वाली फील्ड होती है उसमें आपके लिए अपॉर्चुनिटी हो जाती है, ठीक है। एग्रीकल्चर क्या है, पूरा आप देखोगे पहले बैलगाड़ी का इस्तेमाल होता था, अब ट्रैक्टर का हो रहा है। अधिकतर चीज़ों में देखोगे आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हो तो वहाँ पे आपके लिए पूरा का पूरा सेक्टर ओपन रहता है। स्टार्टिंग पैकेज वहाँ की आप पूछोगे तो भाई ये तो कम है, लगभग साढ़े चार लाख पर एनम से स्टार्ट हो जाता है बीटेक की डिग्री में। और जो डिग्रियां होती है उसमें सुपीरियर डिग्री बीटेक की ही डिग्री बोली जाती है, ठीक है। अब देखो प्राइवेट सेक्टर हो गया, चाहे वो कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू जाओ चाहे खुद के थ्रू जाओ, है तो प्राइवेट, चाहे आप गवर्नमेंट भी कर रहे हो तो है तो जॉब ही है ना। देखो एक हमने समाज के मुंह से सुना है या अपने परिवार के मुंह से सुना है कि यार इतना अच्छा पढ़ लो तो एक अच्छी जॉब लग जाएगी, ऐसा पढ़ लो तो एक अच्छी जॉब लग जाएगी, है ना। यार सिर्फ जॉब के लिए नहीं पढ़ना है भाई, आज की कंपटीशन वाली दुनिया में हर साल जितने बच्चे निकल रहे हैं कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, तो सिर्फ जॉब के लिए नहीं पढ़ना है, ठीक है। आप एक जो तीसरा होता है, आप खुद का व्यवसाय स्टार्ट कर सकते हो। खुद का व्यवसाय इन द सेंस यानी कि आपने bsc agriculture पढ़ा है तो आप फार्मिंग की पूरा कर सकते हो। फार्मिंग में आप क्या क्या कर सकते हो, मुर्गी पालन कर सकते हो, बकरी पालन कर सकते हो, मछली पालन कर सकते हो। एक छोटे से कमरे से भी आप स्टार्ट कर सकते हो, चाहे वो आप बीज उत्पादन बोल दो, नर्सरी स्टार्ट कर सकते हो, मशरूम कल्टीवेशन कर सकते हो, मशरूम फार्मिंग कर सकते हो, है ना। ये वो चीज़ें हैं जिससे आप एक कमरे से भी स्टार्ट कर सकते हो या छोटे जगह से भी स्टार्ट करके एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हो। आपको एक बात बताएं कि जो भी बहुत आज की डेट में जो गवर्नमेंट या गवर्नमेंट जॉब में है, वो बहुत सारे अधिकारी भी गवर्नमेंट जॉब छोड़ के एग्रीकल्चर की फील्ड में आ रहे हैं और मॉडर्न एग्रीकल्चर सीख के वो इतना ज़्यादा मुनाफा कर रहे हैं जो करोड़ों तक पहुंच जाता है, ठीक है। और एग्रीकल्चर फील्ड ही ऐसी है यार कि अगर पढ़े रहे तो यार फील्ड में उसको उपयोग करना है, ये थोड़ी है कि भाई आप कुर्सी लेके बैठ जाओ काम होगा, ऐसा नहीं है यार। एग्रीकल्चर नाम ही है कृषि, है ना।
तो पूरा फील्ड में ही करना होता है। और अगर आपको उसकी सही समझ है तो आप करोड़ों करोड़ों तक का कमा सकते हो, ठीक है। तो मैं जॉब के बारे में तो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन मैं प्रेफर करूंगा कि सिर्फ जॉब के लिए पढ़ाना नहीं है भाई, आपको खुद का व्यवसाय भी स्टार्ट करना है, ठीक है। चाहे वो डेयरी स्थापना बोल दो या पौधशाला बोल दो जिसको नर्सरी बोला जाता है, मतलब ऐसी ऐसी चीज़ों में जाओ जिसमें आपका पैसा कम लगेगा, मुनाफा ज़्यादा होगा, धीरे धीरे से वो और स्केल बड़ा होता है। यानी आप खुद का व्यवसाय स्टार्ट करके अपना ही सिर्फ भला नहीं कर रहे हो तो दूसरों के लिए रोजगार की संभावना भी और क्रिएट कर देते हो, ठीक है। आप अपने आसपास में देखो कि बहुत से ऐसे किसान होंगे जो मॉडर्न एग्रीकल्चर को एक्सेप्ट करके सही दिमाग का यूज़ करके और सही सलाह का यूज़ करके वो खुद का ही स्टार्ट करते हैं और आने वाले समय पे वो एक अच्छे बन जाते हैं, ठीक है। तो इतने सारे सेक्टर हैं जिसमें आप जा सकते हो। हाँ, एक आपने bsc agriculture किया है तो आपके पास एक लिमिट पे भी क्रिएट हो जाती है यार, आप सिर्फ यहीं तक अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आप उससे ज़्यादा आगे बढ़ते हो तो आप एमएससी एग्रीकल्चर किसी एक सब्जेक्ट में करते हो, लाइक वो सीड टेक्नोलॉजी में कर लिए, सीड डिपार्टमेंट में कर लिए, या प्लांट में कर लिए, प्लांट ब्रीडिंग में कर लिए, या प्लांट पैथोलॉजी में कर लिए, सॉइल साइंस में कर लिए, हॉर्टिकल्चर में कर लिए, एग्रोनॉमी में कर लिए, ऐसे बहुत सारे हैं। अगर आप किसी एक में कर लेते हो तो आप एक प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो जाते हो, प्रोफेसर की पोस्ट के लिए। आप और अच्छा कर लेते हो, पीएचडी कर लेते हो, तो भैया और सोने पे सुहागा हो जाता है। सोने पे सुहागा इन द सेंस यानी कि आप अगर पीएचडी होल्डर हो एग्रीकल्चर के किसी टॉपिक में, तो आप यूनिवर्सिटी या कॉलेज में जाके अप्लाई करते हो तो आपकी जो प्राइवेट की बात कर रहा हूँ उसमें आपको स्टार्टिंग पैकेज ही लगभग तीस से पैंतीस हज़ार पर मंथ, ये बोल रहा हूँ नॉर्मल जो कॉलेज होते हैं। लेकिन अगर कोई रेपुटेटिव कॉलेज है जो भाई रैंक होल्डर है, वहाँ पे अगर आप जाते हो, अगर गेस्ट में भी जाते हो तो आपकी सैलरी लगभग चालीस से ऊपर ही होती है। पीएचडी होल्डर की सैलरी लगभग चालीस पैंतालीस हज़ार से स्टार्टिंग ही होती है और ज़्यादा ही होती है, है ना। तो पीएचडी करने का ये फ़ायदा होता है। आप जर्नलिज्म क्षेत्र में जा सकते हो, जर्नलिज्म के क्षेत्र में जा सकते हो। हाँ, एग्रीकल्चर करने के बाद आप जर्नलिज्म भी कर सकते हो, पत्रकारिता भी कर सकते हो। यानी कि एग्रीकल्चर फील्ड में क्या-क्या नई-नई चीज़ें आ रही हैं, टेक्नोलॉजी आ रही है, वो आप बताते हो एंकरिंग के माध्यम से, ठीक है। तो आप जर्नलिज्म के क्षेत्र में जा सकते हो। तो अपने पास एग्रीकल्चर ऐसा नहीं है यार कि बहुत बोरिंग सब्जेक्ट है भाई, ऐसी ऐसी पावर मिलती है ना, इतना बड़ा बड़ा क्षेत्र मिलता है, तुम पागल हो जाओगे संभालते संभालते, ठीक है। अब bsc ag करने के बाद आप J R F S R F भी कर सकते हो। J R F S R F, J R F S R F, ये क्या है भाई? ये है फेलोशिप। आपको एक फेलोशिप मिलती है, J R F junior research fellowship, senior research fellowship, ठीक है। आप ये लेके काम कर सकते हो, एक रिसर्चर ही होते हैं ये, ठीक है। तो आप ऐसे इतने सारे सेक्टर हैं भाई, ये नहीं है कि भाई हम बायोलॉजी करेंगे तभी हमारा सेक्टर मतलब हमारा फ्यूचर अच्छा होगा, मैथ पढ़ेंगे तभी अच्छा होगा। खासकर मैंने देखा है एग्रीकल्चर वाले बच्चों को टीचर ही अच्छे से ध्यान नहीं देता है।
या आसपास के उनका मतलब एक वैल्यू नहीं क्रिएट हो पाती है। लेकिन आप जागरूक होइए, अपने आसपास में सर्च करिए भाई कि कौन-कौन ऐसे अधिकारी हैं जो एग्रीकल्चर से बिलोंग करते हैं, तो आपको मिलेंगे यार कोई कृषि अधिकारी है, कोई कृषि विस्तार ग्रामीण कृषि विस्तार विस्तार विकास अधिकारी है, कोई एडीओ है, आरएफओ, एईओ है, मतलब बस ये खोजने की चाह होनी चाहिए, ठीक है। तो अब आपको ये पता चल गया है भाई तुम क्या-क्या कर सकते हो, ठीक है। तो एक चाहत बढ़ जाती है, ओ भाई एक एक लाख तक का पैकेज पहुंच जाएगा, तब एक चाहत बढ़ गई तो हमें करने का मन भी करता है, ठीक है। ये सारी चीजें आप अभी से डिसाइड कर लो यार आपको किस क्षेत्र में जाना है, ठीक है, या कौन सी चीज कौन सी फील्ड में जाना है, जिससे कि आप अभी जो तैयारी करोगे उसके लिए आपको ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। हाँ, अब जो भी चीज़ें यहाँ पे पढ़ाई जा रही हैं, ठीक है, आपको उसका अलग से नोट्स बनाना है, ये सारी चीज़ों का आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा, लेकिन खुद का नोट ज़्यादा अच्छा रहता है कि हमें खुद की भाषा ज़्यादा अच्छे से समझ में आती है, इससे आपका रिवीजन भी होता है, ठीक है। तो आज की वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में।